नमस्कार दोस्तों, SRP EDUCATION पर आप सभी विद्यार्थियों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। इस वीडियो में कक्षा आठ के लिए नमूना प्रश्न पत्र हल कर रहे हैं board exam 2021 के लिए। प्रारंभिक शिक्षा पूर्णता प्रमाण पत्र परीक्षा 2021 के लिए विषय सामाजिक विज्ञान कक्षा आठ के लिए सामाजिक विज्ञान का प्रश्न पत्र हल कर रहे हैं। R S C E R T का नमूना प्रश्न पत्र बोर्ड द्वारा जारी नमूना प्रश्न पत्र हल कर रहे हैं। प्रिय विद्यार्थियों के लिए, विद्यार्थियों के अनुरोध पर हमने कक्षा आठ के विद्यार्थियों के लिए सामाजिक विज्ञान का प्रश्न पत्र हल करने जा रहे हैं। आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा और अपने प्रिय दोस्तों के साथ में शेयर कर सकते हो। लाइक करना न भूलें। शुरू करते हैं। नोट प्रश्न संख्या एक से लेकर के ग्यारह तक एक अंक का प्रश्न है। सभी ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न है, एक से लेकर के ग्यारह तक एक अंक का प्रश्न है। पहला प्रश्न है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? इसका ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न क्रमांक दो, स्वतंत्रता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये नारा किसने दिया? सुभाष चंद्र बोस ने, बाल गंगाधर तिलक ने, भगत सिंह ने या चंद्रशेखर आजाद ने? ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, बाल गंगाधर तिलक ने ये नारा दिया, स्वतंत्रता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है। प्रश्न क्रमांक तीन, सुनहरा रेशा से क्या अभिप्राय है? चाय, पटसन, कपास, कॉपी, इनमें से किसको सुनहरा रेशा के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन नंबर से इसका राइट होगा पटसन। पटसन को सुनहरा रेशा के नाम से जानते हैं, पटसन को सुनहरा रेशा कहा जाता है। अगला प्रश्न है, वह तीन कारक मुख्य कारक कौन से हैं जिनसे जनसंख्या में परिवर्तन होता है? जनसंख्या में परिवर्तन किन कारणों से होता है? मुख्य कारक कौन कौन से हैं? जन्म, मृत्यु और विवाह, जन्म, मृत्यु और प्रवास, जन्म, मृत्यु जीवन प्रत्याशा, जन्म, मृत्यु और आयु। सही ऑप्शन होगा बे ऑप्शन इसका राइट होगा, जन्म, मृत्यु और प्रवास। ये जनसंख्या में परिवर्तन होने के मुख्य कारण है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक मृदा निर्माण का नहीं है? समय, जैव पदार्थ, मृदा का गठन, ह्यूमस। सही ऑप्शन होगा बे, मृदा का गठन। मृदा निर्माण का ये कारक नहीं है।
अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की मुख्य विशेषताएं क्या है? संघवाद, शक्तियों का बंटवारा, संसदीय शासन पद्धति, दे उपयुक्त सभी। प्रश्न नंबर छः का सही उत्तर क्या होगा विद्यार्थियों? प्रश्न नंबर छः का सही उत्तर होगा उपर्युक्त सभी। सभी विशेषताएं हमारे संविधान में मौजूद है, संघवाद, शक्तियों का बंटवारा और संसदीय शासन पद्धति। सातवां प्रश्न लेते हैं, भारत का सर्वोच्च न्यायालय, हमारे देश का सुप्रीम कोर्ट कहाँ स्थित है? दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता। तो ए ऑप्शन राइट होगा, दिल्ली में भारत का सर्वोच्च न्यायालय स्थित है। आठवां प्रश्न ले रहे हैं, केंद्र और राज्य के बीच विवाद होता है, केंद्र और राज्य के बीच में कोई विवाद होता है, विवाद का निपटारा कौन सा न्यायालय करता है? ऑप्शन नंबर ए तहसील न्यायालय, ब जिला न्यायालय, से उच्च न्यायालय और द है सर्वोच्च न्यायालय। केंद्र और राज्य के बीच में विवाद का निपटारा सर्वोच्च न्यायालय करता है, दे ऑप्शन राइट होगा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न क्रमांक नौ, हैदर अली और टीपू सुल्तान कहाँ के शासक थे? मैसूर के, बंगाल के, पंजाब और अवध। चार ऑप्शन दिए गए हैं, सही इसका उत्तर है हैदर अली और टीपू सुल्तान मैसूर के शासक थे। दसवां प्रश्न है, अंतिम मुगल बादशाह कौन था? अंतिम मुगल बादशाह बताना है, अकबर, औरंगजेब, आलम शाह या बहादुर शाह जफर। इनमें से अंतिम मुगल शासक कौन था? ऑप्शन नंबर से राइट होगा, बहादुर शाह जफर। ग्यारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित के जोड़े बनाएं। ग्यारहवें प्रश्न में जोड़े बनाने हैं, निम्नलिखित के जोड़े बनाइए। प्रश्न क्रमांक ग्यारह का एक नंबर ऑप्शन है विलियम जोन्स, दो में है टॉमस मैकाले, तीन में है महात्मा गांधी, चार में है पाठशालाएं। इनका इनमें मिलान करना है। विलियम जोन्स, एक नंबर बिंदु का मिलान हम कर सकते हैं, प्राचीन संस्कृतियों का सम्मान, बे ऑप्शन से इसका मिलान कर सकते हैं। टॉमस मैकाले, मैकाले किस लिए जाने जाते हैं? अंग्रेजी भाषा को प्रोत्साहन, ए ऑप्शन से मिलान कर सकते हैं। अंग्रेजी भाषा को भारत देश में प्रोत्साहन देने वाले टॉमस मैकाले थे। महात्मा गांधी, तीसरा बिंदु है महात्मा गांधी। महात्मा गांधी ने अंग्रेजी शिक्षा के विरुद्ध थे। चौथा है पाठशालाएं, पाठशालाएं और गुरु का मिलान कर सकते हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, जनसंख्या पिरामिड क्या है? जनसंख्या पिरामिड क्या है? किसी देश, किसी क्षेत्र या देश की जो जनसंख्या है, जनसंख्या का हम यदि आयु वर्ग के आधार पर अध्ययन करते हैं, आयु वर्ग के आधार पर अध्ययन करने की जो विधि होती है उसे जनसंख्या पिरामिड कहा जाता है। जनसंख्या पिरामिड किसी देश की जनसंख्या की आयु और लिंगानुपात, जनसंख्या पिरामिड किसी देश की जनसंख्या की आयु और लिंगानुपात संरचना को प्रकट करता है, वो जनसंख्या पिरामिड होता है। जनसंख्या पिरामिड के बारे में अगला प्रश्न है, स्थानांतरित कृषि क्या है? कृषि के प्रकार अलग अलग आपने पढ़े हैं कक्षा में। तो स्थानांतरित कृषि में क्या है? कृषि करने के लिए, कृषि करने के लिए वृक्षों को जब काट करके भूखंड तैयार किए जाते हैं कृषि करने के लिए, उस पर तब तक कृषि कार्य करते हैं जब तक वह उर्वर रहता है। उर्वर यानी कि उपजाऊपन उसमें रहता है, तब तक उस पर खेती की जाती है। और उर्वरता समाप्त होने पर उस स्थान को छोड़ करके एक किसी दूसरे स्थान पर यही प्रक्रिया दोहराई जाती है, वह स्थानांतरित कृषि मानी जाती है। अगला प्रश्न है, रोपण कृषि क्या है? रोपण कृषि किसे कहते हैं? रोपण कृषि कृषि वाणिज्यिक कृषि का ही एक प्रारूप है, जिसमें एकल व्यापारिक फसलें जैसे काजू है, कहवा है, काजू, कहवा है, रबड़ है, गन्ना है, जो व्यापारिक फसलें होती हैं आदि, कपास है आदि उत्पादित की जाती है। इसमें बड़े पैमाने पर श्रम और पूंजी के साथ परिवहन साधनों की आवश्यकता होती है। परिवहन के साधन इनकी भी आवश्यकता होती है। परिवहन के साधन की आवश्यकता होती है क्योंकि कृषि उत्पाद का प्रसंस्करण खेतों पर या पास के कारखानों में किया जाता है। अगला प्रश्न ले रहे हैं, प्रश्न क्रमांक पंद्रह, सिपाहियों को नए कारतूसों पर क्यों ऐतराज था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित है। सिपाहियों को नए कारतूसों पर क्यों ऐतराज था? सिपाहियों को जब नए कारतूस दिए गए थे, क्योंकि एनफील्ड राइफलों राइफलों में प्रयुक्त होने वाले जो कारतूस है, उन कारतूसों को राइफल में भरने से पूर्व है मुँह से खोला जाता था, मुँह से खोलना पड़ता था, मुँह से खोलना पड़ता था। और इन कारतूसों का मुँह बंद करने के लिए गाय तथा सुअर की चर्बी का प्रयोग किया जाता था। ये बात हिंदू धर्म के लोगों को और मुस्लिम दोनों ही धर्म संप्रदायों के लोग हैं, जो सिपाही थे, उनको इस पर आपत्ति हो गई। सिपाहियों ने नए कारतूसों पर ऐतराज किया। अगला प्रश्न ले रहे हैं, यूरोप में किस तरह के कपड़ों की भारी मांग थी? यूरोपीय देशों में, यूरोप में किस तरह के कप, कपड़ों की भारी मांग थी? प्रश्न नंबर सोलह, यूरोप में सूती कपड़े, यूरोप में सूती एवं रेशमी रेशमी, सूती एवं रेशमी वस्त्रों की लगभग कई किस्में थी। नाइन्टी एट अंठानवे प्रकार की किस्में थी, उनकी यूरोप में मांग थी। और इसमें प्रमुख रूप से किन किस्मों की मांग थी, उन किस्मों के नाम भी हम लिख सकते हैं। उसमें मलमल और केलिको, कोसा, बंडाना, ये सूती वस्त्रों की और रेशमी वस्त्रों की कुछ किस्में हैं। अगला प्रश्न ले रहे हैं सोलहवां प्रश्न। सोलहवां प्रश्न के बाद में सत्रहवां प्रश्न, रोलेट एक्ट क्या था? रोलेट एक्ट के बारे में बताना है। रोलेट एक्ट क्या था? एक ऐसा कानून था रोलेट एक्ट जिसके तहत ब्रिटिश सरकार बिना मुकदमा चलाए ही लोगों को कारावास में डाल देती थी, बिना मुकदमे चलाए ही जेल में डाल देती थी लोगों को। रोलेट एक्ट एक ऐसा कानून था जिसके तहत ब्रिटिश सरकार जो है बिना मुकदमा चलाए ही भारतीय लोगों को कारावास में डाल सकती थी और प्रबल विरोध करने के बाद में इस कानून को भारत में 10 मार्च 1919 में लागू कर दिया गया था। 10 मार्च 1919 को ये लागू किया गया था। अगला प्रश्न ले रहे हैं, विलय नीति का सिद्धांत किसने दिया? विलय नीति का सिद्धांत किसने दिया? लॉर्ड डलहौजी ने। लॉर्ड डलहौजी ने। लॉर्ड डलहौजी ने विलय नीति का सिद्धांत दिया था। और डलहौजी अठारह सौ लगभग अठारह सौ अड़तालीस, अठारह सौ अड़तालीस से लेकर के अठारह सौ छप्पन तक, अठारह सौ अड़तालीस से लेकर के अठारह सौ छप्पन तक भारत के गवर्नर जनरल रहे हैं और विलय नीति उन्हीं की देन है। भारतीय धर्मनिरपेक्षता क्या है? उन्नीसवां प्रश्न है, भारतीय धर्मनिरपेक्षता क्या है? भारतीय संविधान में भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राज्य घोषित किया गया है। राज्य की नज़र में सभी धर्म है वो सम्मान होते हैं, कोई भी धर्म हो सभी धर्म सम्मान माने गए हैं। भारतीय संविधान में सभी धर्म समान माने गए हैं। भारत में किसी के प्रति धर्म है वो धर्म से संबंधित, धर्म पर आधारित किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाता है।
ये होती है धर्मनिरपेक्षता। न्यायपालिका के दो कार्य बताइए। न्यायपालिका के दो कार्य लिखने हैं। न्यायपालिका क्या कार्य करती है? न्यायपालिका नागरिकों के मध्य, नागरिक व सरकार के मध्य विवाद जो होता है उन विवादों का निपटारा करती है। नागरिकों के मध्य हो चाहे नागरिक और सरकार के मध्य हो। दूसरा हम कार्य लिख सकते हैं, न्यायपालिका कानून की रक्षा करती है। कानून कानून की रक्षा करती है। ये नागरिकों के मौलिक अधिकारों के उल्लंघन को भी रोकती है। अगला प्रश्न ले रहे हैं, आदिवासी लगातार हाशिए पर क्यों खिसकते जा रहे हैं, दो कारण लिखिए। आदिवासी समुदाय से संबंधित है, लगातार हाशिए पर क्यों खिसकते जा रहे हैं, कारण लिखने हैं। आदिवासी विभिन्न कारणों से अपनी वन भूमि को खोते जा रहे हैं। आदिवासियों की जो संपदा है वो वन भूमि होती है, जिससे उनकी आजीविका के साधन मिलते हैं, आजीविका उन्हीं से चलती है, लेकिन धीरे धीरे उनके जो आजीविका के साधन है वो समाप्त होते जा रहे हैं। आदिवासियों के आदिवासियों को अपनी आजीविका के लिए कस्बों और शहरों की ओर पलायन करना पड़ता है। रोजगार के लिए, आजीविका के लिए उन्हें शहरों की ओर, कस्बों की ओर पलायन करना पड़ता है, जहां वे गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने को मजबूर होते हैं। आदिवासी गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने के लिए मजबूर होते हैं। बाईसवां प्रश्न है, अंग्रेजों ने सरकारी दस्तावेजों को किस तरह सुरक्षित रखा? अंग्रेजों ने सरकारी दस्तावेजों को किस तरह सुरक्षित रखा? अंग्रेजों ने, बाईसवां प्रश्न है, अंग्रेजों ने सरकारी दस्तावेजों को सुरक्षित रखने के लिए सभी जो सरकारी कार्यालय होते हैं उनमें अभिलेख कक्ष बनवाए। अभिलेख कक्ष अभिलेख कक्ष बनवाए। साथ ही महत्वपूर्ण दस्तावेजों को सुरक्षित रखने के लिए उन्होंने अभिलेखागार अभिलेखागार और संग्रहालय बनवाए। अभिलेखागार एवं संग्रहालयों का निर्माण करवाया, जिन्हें आर्काइव कहा जाता है। अगला प्रश्न है, सहायक संधि व्यवस्था की व्याख्या करें। प्रश्न नंबर तेईस, सहायक संधि व्यवस्था की व्याख्या करें। भारतीय देशी राज्यों के क्रियाकलापों पर ब्रिटिश है वो नियंत्रण कायम करने के लिए governor general governor general Lord Wellesley ने सब्सिडियरी अलायंस सहायक संधि को प्रारंभ किया। सहायक संधि को सहायक संधि को शुरू करने वाले, प्रारंभ करने वाले का नाम है, गवर्नर का नाम है जनरल लॉर्ड वेलेजली।
सहायक संधि के द्वारा देशी राजाओं के राज्यों को अंग्रेजी कंपनी, ब्रिटिश सरकार कंपनी क्षेत्र में विलय नहीं किया जाता था, बल्कि निम्न शर्तों के साथ उनसे समझौता किया जाता था। कंपनी में नहीं मिला करके समझौता किया जाता था। भारतीय जो देशी राज्य हैं, समझौता कंपनी उस राज्य की सुरक्षा हेतु अपनी सेना वहाँ तैनात करती थी। इसके अलावा राज्य, वह राज्य, देशी राज्य कंपनी को एक सहायता राशि देता बदले में। कंपनी की सेना स्थापित होते ही राज्य की पृथक से अपनी कोई सेना नहीं रहती थी। इसके अलावा सहायक संधि के तहत भारतीय शासक जो थे अपने दरबार में एक अंग्रेज अधिकारी को भी रखना होता था, जिसे रेजिडेंट कहा जाता था। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी बच्चों को हस्तकलाएं क्यों सिखाना चाहते थे? महात्मा गांधी बच्चों को हस्तकलाएं क्यों सिखाना चाहते थे? महात्मा गांधी बच्चों के बहुमुखी विकास के लिए, सर्वांगीण विकास के लिए बच्चों को हस्तकलाएं सिखाना चाहते थे। उनका ये मानना था कि यदि बच्चे बचपन में ही हस्तकलाएं सीख जाते हैं, बचपन में ही उनको यदि हस्तकलाएं सिखाई जाए तो बच्चों का दिमाग है वो विकसित होगा, उन्हें ये समझ में आएगा कि विभिन्न चीज़ें किस प्रकार कार्य करती है। उन्होंने ये भी सोचा कि केवल पढ़ना लिखना ही शिक्षा नहीं है, पढ़ना लिखना ही केवल शिक्षा नहीं है, क्योंकि व्यक्ति को अपने हाथों से ही कार्य करना होता है। यदि वो कार्य करने में कुशल होता है और बचपन से ही हस्तकलाएं सिखाई जाए तो विभिन्न जो निपुणताएं होती है उनसे युक्त समाज तैयार करने में आसानी होती है और इन कुशलताओं में न केवल मस्तिष्क बल्कि आत्मा का भी विकास होता है। परंपरागत और गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोतों में अंतर स्पष्ट करना है। परंपरागत स्रोत कौन-कौन से हैं और गैर परंपरागत स्रोत कौन-कौन से हैं। परंपरागत, परंपरागत स्रोत और गैर परंपरागत स्रोत अंतर स्पष्ट करना है। परंपरागत ऊर्जा स्रोत कौन से हैं और गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत कौन से हैं। तो ऐसे स्रोत जो लंबे समय से हम उपयोग में आ रहे हैं, ये संसाधन सीमित मात्रा में उपलब्ध है और इनका समाप्य है, वो संसाधन है वो सीमित है, इनसे पर्यावरण प्रदूषण भी होता है। और गैर, गैर परंपरागत स्रोत कौन से होते हैं? जिनका उपयोग अभी कुछ ही समय पूर्व प्रारंभ हुआ, जैसे सौर ऊर्जा है। ये संसाधन असीमित मात्रा में उपलब्ध है, अर्थात ये असमाप्य हैं और ये संसाधन पर्यावरण प्रदूषण भी नहीं फैलाते हैं। इनका अंतर का आधार हम कैसे कह सकते हैं? उपयोग की एक समयावधि के बारे में, उपलब्धता के बारे में और प्रदूषण के बारे में हम इसके अंतर लिख सकते हैं। अगला प्रश्न है, सतत पोषणीय विकास क्या है?
सतत पोषणीय विकास क्या है? प्राकृतिक संसाधनों का इस प्रकार का उपयोग किया जाए कि वर्तमान उपभोग के बाद भी भावी आने वाली जो पीढ़ी है, भावी पीढ़ी की आवश्यकताओं की पूर्ति संभव हो सके, उनका संतुलित उपयोग हो और संतुलित उपयोग करते हुए संसाधनों का भविष्य के लिए संरक्षण करना, बचाना, संरक्षण करना, भविष्य के लिए उनका संरक्षण करना ही सतत पोषणीय विकास कहलाता है। सत्ताईसवां प्रश्न है, वह कौन से मुख्य तत्व है जो उद्योग की अवस्थिति को प्रभावित करते हैं? कौन से तथ्य है जो उद्योग की अवस्थिति को प्रभावित करते हैं? उद्योग कहाँ स्थापित किए जाने चाहिए, कौन कौन से कार्य काम में आते हैं? तो उद्योग को अवस्थित करने के प्रभावित करने वाले कौन से कारक हो सकते हैं? जैसे कच्चा माल, कच्चे माल की उपलब्धता होनी चाहिए, भूमि की उपलब्धता होनी चाहिए, कच्चे माल की, भूमि की, सस्ता श्रम, सस्ता श्रम भी वहाँ उपलब्ध होना चाहिए, शक्ति के पर्याप्त साधन भी मिलने चाहिए, शक्ति के पर्याप्त साधन, पूंजी की उपलब्धता, पूंजी उद्योग में सबसे महत्वपूर्ण कारक होता है, पूंजी की उपलब्धता, परिवहन के साधनों की सुलभता और साथ ही बाजार, निकट बाजार, ये मुख्य तत्व है जो उद्योग को स्थित करने के प्रभावित कर सकते हैं। भारतीय धर्मनिरपेक्षता की व्याख्या कीजिए। भारतीय धर्मनिरपेक्षता की व्याख्या कीजिए। पहले भी प्रश्न आया है, भारतीय संविधान में कोई भी धर्म नहीं है, देश का कोई भी धर्म नहीं है, केवल धर्मनिरपेक्ष राज्य ही अपने उद्देश्यों को साकार कर सकता है। भारतीय राज्य, भारतीय राष्ट्र, भारत देश एक ऐसा धर्मनिरपेक्ष राज्य है, वो किसी भी धर्म को न तो बढ़ावा देता है न किसी भी धर्म का लोप करता है। धार्मिक वर्चस्व को रोकने के लिए विभिन्न तरीकों से कार्य भी करता है ताकि बहुसंख्यक लोगों द्वारा अल्पसंख्यकों के धार्मिक स्वतंत्रता के मौलिक अधिकार का हनन न हो सके। अल्पसंख्यकों की बात की गई है और भारत देश किसी भी धर्म को बढ़ावा नहीं देता है और अपने देश का कोई भी राष्ट्र धर्म नहीं है। सभी धर्मों का आदर सत्कार किया जाता है। अगला प्रश्न लेते हैं, एफ आई आर से आप क्या समझते हैं? फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, प्रथम सूचना रिपोर्ट। एफ आई आर को कहते हैं फर्स्ट, यानी कि प्रथम, आई इंफॉर्मेशन सूचना और आर रिपोर्ट, प्रथम सूचना रिपोर्ट एफ आई आर।
एफआईआर का पूरा नाम लिख सकते हैं, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। इसमें सामान्यतः वारदात की जाती है, वारदात की दिनांक, समय और स्थान को लिखा जाता है। मूल तथ्यों और घटनाओं का वर्णन भी किया जाता है एफआईआर में। यदि अपराधियों के बारे में यदि पता हो तो उनके नाम लिखे जाते हैं, गवाहों के भी नाम लिखे जा सकते हैं। एफआईआर में शिकायत दर्ज कराने वाले का नाम, पता लिखा जाना आवश्यक होता है। शिकायत दर्ज कराने वाले के एफआईआर पर हस्ताक्षर भी किए जाते हैं। फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, प्रथम सूचना रिपोर्ट। अगला प्रश्न है, निबंध निबंधात्मक निबंधात्मक प्रश्न है। प्रश्न संख्या तीस से लेकर के तीस और इकतीस, पाँच पाँच अंक के प्रश्न है। निबंधात्मक प्रश्न है, भारत के तीसवां प्रश्न है, भारत के विभिन्न भागों में असहयोग आंदोलन ने किस किस तरह के रूप ग्रहण किए? असहयोग आंदोलन किस किस रूप में था, किन भागों में था, लोगों की गांधी जी के बारे में क्या धारणा थी? ये आपका प्रश्न है, प्रश्न नंबर तीस। विद्यार्थियों, असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव है वो नागपुर अधिवेशन में पारित किया गया था। अंग्रेजी शासन के खिलाफ असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया गया था। असहयोग का अर्थ है सहयोग न करना। असहयोग आंदोलन जिसमें हजारों विद्यार्थियों ने स्कूल कॉलेज छोड़ दिए। नेताओं में मोतीलाल नेहरू, राजगोपालाचारी, आसफ अली, बहुत सारे वकीलों ने वकालत छोड़ दी। अंग्रेजों द्वारा दी गई जो उपाधियां हैं, भारतीय लोगों को जो उपाधियां दी गई थी, उपाधियां लौटा दी गई, उपाधियां छोड़ दी। विदेशी कपड़ों का बहिष्कार किया गया, होली जलाई गई। विधानमंडल था उसका बहिष्कार किया गया। गुजरात में पाटीदार किसानों ने अंग्रेजों द्वारा जो भारी लगान मांगा गया, लगान, उनके विरुद्ध अहिंसक आंदोलन भी चलाया गया। तो तटीय आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, उनके भीतरी भागों में शराब की दुकानों पर घेराबंदी की गई। सिंध और बंगाल में भी आंदोलन हुए। इसके अलावा पंजाब में सिखों के अकाली आंदोलन ने अंग्रेजों की सहायता अंग्रेजों की सहायता से गुरुद्वारे में जमे बेटे भ्रष्ट महंतों को हटाने के लिए आंदोलन चलाया। असम में चाय बागान मजदूरों ने अपने वेतन अपने वेतन में वृद्धि की मांग शुरू की और अंग्रेजी स्वामित्व वाले बागानों की नौकरी छोड़ दी। इस तरह भारत के कई भागों में असहयोग आंदोलन अलग अलग रूप ग्रहण किए। लोगों ने गांधी जी के बारे में, लोगों की गांधी जी के बारे में बहुत अच्छी धारणा थी। कई जगह के लोग गांधी जी को एक तरह का मसीहा मानते थे।
गांधी जी को अपना मसीहा मानते थे। उन्हें मुसीबतों और गरीबी से छुटकारा दिला सकते हैं, ऐसा उनको विश्वास था। किसानों को लगता था कि गांधी जी जमींदारों के विरुद्ध उनके संघर्ष में सहयोग करेंगे। खेतीहर जो मजदूर है उनको भी विश्वास था कि गांधी जी उन्हें ज़मीन दिलवा देंगे। कई बार आम जनता ने भी स्वयं अपनी उपलब्धियों के लिए भी गांधी जी को श्रेय दिया। उदाहरण के लिए एक शक्तिशाली आंदोलन के पश्चात संयुक्त प्रांत, जो वर्तमान में उत्तर प्रदेश है, प्रतापगढ़ के किसानों ने पट्टेदारी की गैर कानूनी बेदखली को रुकवाने में सहायता सफलता प्राप्त कर ली थी। इसके अलावा प्रश्न नंबर है इकतीस, प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन का संरक्षण क्यों और कैसे करना चाहिए? प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन का संरक्षण क्यों करना चाहिए और कैसे करना चाहिए? क्यों और कैसे करना चाहिए प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन का? प्राकृतिक वनस्पति जंतुओं को आश्रय प्रदान करते हैं, साथ ही जो पारिस्थितिक तंत्र है उनको में संतुलन बनाए रखते हैं। जलवायु में परिवर्तन और मानव हस्तक्षेप के कारण पौधे और जंतुओं के जो प्राकृतिक आवास थे वो नष्ट हो गए। मानव अपने स्वार्थ के लिए प्रकृति का ह्रास करने लगा, प्रकृति को नष्ट करने लगा। अनेक जो जातियां हैं पशु पक्षियों की वो असुरक्षित हो गई है, उनके प्राकृतिक आवास है वो नष्ट हो गए हैं। अनाधिकृत शिकार से कुछ विशेष प्रजातियों की संख्या, वनोन्मूलन है, मृदा अपरदन है, निर्माण कार्य है, दावानल है, भूस्खलन है, कुछ मानव और प्राकृतिक कारक है जो मिलकर इस संपूर्ण प्राकृतिक संसाधन के लुप्त होने की प्रक्रिया को बढ़ावा देते हैं। प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीव जंतु का संरक्षण क्यों किया जाना चाहिए? संरक्षण जागरूकता बढ़ा करके किया जा सकता है। राष्ट्रीय उद्यान है, वन्य जीव अभ्यारण्य है, जैवमंडल नीचे हमारी प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन को सुरक्षित रखने के लिए बनाए जा रहे हैं। कई प्रयास है वो सरकार द्वारा किए जा रहे हैं। अगला प्रश्न ले रहे हैं इकतीसवें प्रश्न का, अथवा में जल संसाधनों का संरक्षण कैसे किया जा सकता है? जल संसाधन कौन कौन से हैं वो लिखना है और जल संसाधन के जो संरक्षण है वो कैसे कर सकते हैं, कैसे किया जाता है। जल विश्व के कई भागों में जल की कमी को देखते हुए संकट उत्पन्न हो गया है। जल संसाधनों का इसलिए संरक्षण आवश्यक है। जल संसाधनों के संरक्षण के कई उपाय हम कर सकते हैं, जैसे अशोधित या आंशिक रूप से शोधित वाहित मल, कृषि रसायनों का विसर्जन, जल निकायों में औद्योगिक बासराव जल के प्रमुख समदूषक है। इसमें सम्मिलित जो नाइट्रेट होती है एवं कीटनाशी जल को प्रदूषित कर देते हैं, अतः इनसे जल का बचाव किया जाना चाहिए। प्रदूषकों को जल निकायों में छोड़ने से पूर्व बहिस्राव को उपयुक्त विधि से शोधित करके जल प्रदूषण नियंत्रित किया जा सकता है। वन एवं अन्य वनस्पति आवरण धरातलीय प्रवाह को धीमा करते हैं, भूमिगत जल को पुनः पूरित करते हैं। अतः वनों का विस्तार किया जाना चाहिए। जल रिसाव को कम करने के लिए खेती को सिंचित करने वाली नहरों को ठीक से पक्का करना चाहिए। रिसाव तथा वाष्पीकरण से होने वाले जल की जो क्षति है उसको रोकने के लिए फवारा पद्धति का प्रयोग किया जाना चाहिए। वाष्पीकरण की अधिक दर वाले शुष्क जो प्रदेश है उन शुष्क प्रदेशों में सिंचाई की नई जो प्रणाली है, बूंद बूंद विधि, टपकन प्रणाली कहते हैं, टपकन विधि का प्रयोग भी किया जाना चाहिए, जिनसे जल संरक्षण हो सकता है, जल संसाधनों का संरक्षण किया जा सकता है। धन्यवाद विद्यार्थियों, आपने पहले हमारे वीडियो नहीं देखे हैं तो संस्कृत विषय का पेपर भी हमने अपलोड किया है, विज्ञान का भी और हिंदी विषय का भी। कक्षा आठ के विद्यार्थियों के लिए हमने मॉडल हल प्रश्न पत्र दिए हैं। एक बार पुनः आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।